नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। lower pcs mains 2019 की तैयारी के लिए हमने पूरी प्लेलिस्ट बना दी है study for civil services channel पे, आप उसको तुरंत देख लीजिएगा। उसमें लगातार अपडेट करते रहेंगे वीडियो, उसमें आप देखते जाइएगा, उसी में टेस्ट सीरीज भी जुड़ती जाएगी, उसी में previous year question paper भी जुड़ते जाएंगे, उसी में जो है आपको लगातार जो इंपॉर्टेंट जितने भी उसमें सिलेबस में पॉइंट हैं, चाहे reasoning का हो, चाहे maths का हो, चाहे जीएस का हो, चाहे हिंदी का हो, ये सारे वीडियो उसी में जुड़े हुए हैं। lower pcs mains की तैयारी करने के लिए आपको तीन प्लेलिस्ट जरूर फॉलो करनी, जो कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। स्टडी फॉर civil services में नए हैं तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन की बेल जरूर दबा लीजिए। फ्री वाले टेलीग्राम को जरूर से जरूर ज्वाइन करना है और अपना स्कोर जरूर बताइएगा।
तो अर्थमेटिक या फिर क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, इस वाले सेक्शन में जो कि 37 क्वेश्चन का होता है, यहाँ से हम लोग शुरुआत करेंगे। ये एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ था 29 जुलाई 2019 को। lower pcs का ये री एग्ज़ाम है जो कि 2016 में होना था। तो क्वेश्चन नंबर 114 हमारा पहला क्वेश्चन होगा। अप्रैल 2001 में मंगलवार जो है वो कौन-कौन सी तारीख को पड़ा था, ये बताइए। तो सबसे पहले हम देख लेंगे कि 1 अप्रैल 2001 को कौन सा दिन था और उसके बाद उसी हिसाब से चीज़ों को एडजस्ट कर लेंगे। तो 1 अप्रैल 2001, इसी के बारे में बात करनी है हमें। तो अप्रैल 1 तारीख एज इट इज़। उसके बाद अप्रैल का जहाँ तक सवाल है तो इसका हम कोड लिखेंगे। कोड की लिस्ट आपको ये दे दे रहे हैं, 614, 625, 035। अब इधर से चौथे नंबर का महीना अप्रैल होता है, अप्रैल का कोड हो गया 6। अप्रैल की बात खत्म हो गई। 2001 को आप लिख सकते हैं 2000 प्लस 1। अब ये जो 2000 है ये सदी है, इसका कोड हमें लिखना पड़ेगा। सदी के कोड की लिस्ट ये रही, 6420, 16, 17, 18, 19। अगर आपको 20 पे जाना है तो वापस 6 पे जाइए। तो 2000 का कोड भी हो गया 6। अब उसके बाद जो एक बचा है उसको एज इट इज। अब एक साल में कोई लीप ईयर तो पड़ेगा नहीं, बिकॉज वो हर 4 साल में पड़ता है, इसीलिए आगे कुछ लिखने की हमें ज़रूरत नहीं है। तो 1 6 7 6 1 7, ये सब कुछ कैंसिल हो गया, फाइनल रिमाइंडर हमें कुछ भी नहीं मिला। ये जो कुछ भी हमने लिखा था इस इन सबको जोड़ के हमें 7 से काट के रिमाइंडर लिखना था, या तो फिर आप 7 ढूंढ ढूंढ के कैंसिल करते जाते, जो कि अभी थोड़ी देर पहले किया गया है। तो 0 हुआ ना, 0 का मतलब है संडे। तो 1 अप्रैल को था संडे, 2 को मंडे, ट्यूसडे पहली बार 3 को पड़ेगा, उसके बाद पड़ता जाएगा 10, 17, 24। Option A.
उसके बाद दूसरा क्वेश्चन है हाइट एंड डिस्टेंस है। A ramp for unloading a moving truck, एक ट्रक जैसे चल रही है उससे माल उतारना है, तो एक ढलान टाइप का ऐसे नीचे लगा देते हैं। अब जो ढलान लगा है वो ज़मीन से 30 डिग्री ऊपर उठा हुआ है, इस टाइप का ये ढलान हो गया, ये एंगल हो गया 30, ये राइट एंगल ट्रायंगल आपके सामने बन गया, ये एंगल हो गया 90। If the top of the ramp, ramp की टॉप है ये, ये ज़मीन से 0.8 मीटर ऊपर है, यानी ये पूरी हाइट हो गई है 0.8 metre. Find the length of the ramp, ramp यहाँ से लेकर यहाँ तक का लंबा है, तो इस वाले राइट एंगल ट्रायंगल का हाइपोटेनस चाहिए इस 30 के हिसाब से। इस 30 के हिसाब से बेस है ये, परपेंडिकुलर है 0.8 और हाइपोटेनस है एच। हाइपोटेनस चाहिए ना, तो साइन थीटा लगा देंगे, perpendicular by hypotenuse 0.8 by H, sine 30 बराबर 0.8 बाई एच, साइन 30 मतलब one by two by H, cross multiply करेंगे 0.8 इंटू टू one point six metre, इतना ही लंबा रैंप है। C, the smallest value of a collection of data is 11 and the range is 47। Range होता है highest value minus lowest value. Highest value जो सबसे बड़ी है। What is the largest value, हमसे इनफैक्ट यही पूछी गई है। लोवेस्ट वैल्यू सबसे छोटी वैल्यू 11 थी और रेंज थी 47। इस माइनस ग्यारह को उधर भेजेंगे, सैंतालीस प्लस ग्यारह तो ये प्लस बन जाएगा 58 डी। उसके बाद इसको सॉल्व कर दीजिए 117 नंबर में। तो न्यूमरेटर में अगर हम बात करें 0.1 इंटू 0.1, 0.01 और ये हो जाएगा यहाँ से 0.0001 और ये 0.1 डिवाइड बाई 10, इसका मतलब मल्टीप्लाइड बाई 1 बाई 10, तो ये भी 0.01 हुआ। प्लस माइनस कैंसिल हो गया, 0.1 से, से इसको काट देंगे तो 0.001 आ जाएगा। बी 118 बात करेंगे, what is the simple interest on rupees 10,000 at the rate of 6% per annum for 2 years. 6% एक साल के हिसाब से, तो 2 साल के हिसाब से कितना, 12%। बिकॉज सिंपल इंटरेस्ट हर साल सेम रहता है और जो प्रिंसिपल होता है वो हमेशा शुरू में 100% माना जाता है। तो 100% का मतलब है 10,000, आपको चाहिए 12%, सॉल्व हो जाएगा 10,000 इंटू ट्वेल्व बाई हंड्रेड, बारह सौ, ऑप्शन सी।
एक जनवरी 2009 को थर्सडे था, तो एक जनवरी 2010 को कौन सा दिन होगा? तो यहाँ पे दोनों में से कहीं पे भी लीप ईयर नहीं है, और लीप ईयर होता भी तो भी हमें ये चेक करना पड़ता कि 29 फरवरी पार हुई है या फिर नहीं। तो यहाँ पे जब कोई लीप ईयर है ही नहीं तो 29 फरवरी की बात भी नहीं करेंगे, सीधे प्लस वन का गैप लेंगे, थर्सडे प्लस वन यानी Friday. C. If the cost price is 80% of the selling price, cost price आपको कब मिलेगी? जब आप सेलिंग प्राइस का 80% ले लेंगे। 100 C is equal to eighty S, cancel करिए चाहे नहीं करिए कोई इतना फर्क नहीं पड़ेगा, बिकॉज परसेंटेज बताना है प्रॉफिट का, एब्सोल्यूट वैल्यू हमारे लिए मैटर नहीं करती है। तो एस बाई सी या सी बाई एस को किसी का भी रेशियो ले लीजिए। कॉस्ट प्राइस के साथ 100 मल्टीप्लाइड है तो ये 100 और ये 80, सी के सामने 80 है, इसका मतलब कॉस्ट प्राइस 80 है, 80 रुपए का सामान आप लेके आए हो। एस का मतलब 100 है उसके सामने, तो इसका मतलब ये हुआ कि 100 रुपए में बेच दिया। 80 रुपए की चीज़ को 100 रुपए में बेच दिया, 20 रुपए का लाभ उठा लिया 80 पे, बिकॉज डिवाइड हमेशा कॉस्ट प्राइस से करते हो, वन बाई फोर यानी कि 25% B. What is the amount of rupees 6000 at the rate of 5% per annum for 2 years when the rate is compounded annually? Compound interest के हिसाब से 5% एक साल का, दो साल के लिए बात करनी है, छः हज़ार रुपये कितने बन जाएंगे? इसका मतलब अगर आप छः हज़ार रुपये उधार देते हैं किसी को तो ब्याज समेत वापस आपको कितने मिलने वाले हैं ये बताइए। तो पहले ब्याज ही निकाल लेते हैं कि यहाँ पे क्या होगा। ये पहला साल, ये दूसरा। पहले साल तो सिंपल है, छः हज़ार का पाँच परसेंट मिलेगा, दस परसेंट मतलब छः सौ, पाँच मतलब आधा, तीन सौ। दूसरे साल ये तीन सौ तो मिलेगा ही, इस तीन सौ का पाँच परसेंट भी मिलेगा। तीन सौ का दस परसेंट तीस, तो पाँच परसेंट आधा पंद्रह, छः सौ पंद्रह कुल मिला के ब्याज मिलेगा, जो कि जुड़ जाएगा छः हज़ार में, तो छियासठ सौ पंद्रह रुपये ब्याज सहित आपके हो जाएंगे। A a car moves at a speed of 90 kilometre per hour, 90 की स्पीड से कार जा रही है किलोमीटर पर आवर में, तो मीटर पर सेकंड में बताइए कितना हो जाएगा। तो जब भी किलोमीटर पर आवर से मीटर पर सेकंड जाना हो तो अठारह बटे पाँच से गुणा करते हैं, सॉरी सॉरी पाँच बटे अठारह से गुणा करते हैं आप। अगर उल्टा आना होता मीटर पर सेकंड से किलोमीटर पर आवर, तब अठारह बटे पाँच करते, एटीन फाइव ज़ा पाँच पचम पच्चीस, option B.
A clock is started at noon, एक घड़ी है वो नून पे यानी एग्जैक्टली दिन के 12 बजे चालू होती है। बाई एट मिनट्स पार्ट एट, आठ बजकर दस मिनट पर बताइए कितना एंगल कवर हो गया होगा, और वो भी सिर्फ आर हैंड की बात करनी है। तो आर हैंड अगर अभी 12 पे है तो ठीक 12 घंटे बाद भी 12 पे होगा। तो इसने कितना घूम लिया, पूरा चक्कर काट लिया ना, 360 डिग्री इसने कवर कर लिया 12 घंटे में। तो एक घंटे में कितना, 30 डिग्री। एक घंटे में 30 डिग्री तो एक मिनट में कितना, एक घंटे में होते हैं 60 मिनट, 60 मिनट में 30 डिग्री तो एक मिनट में आधा डिग्री। आठ बजकर दस मिनट जाना है यानी कि 8 घंटे तो सीधे सीधे लेना है। एक घंटे में 30 डिग्री तो 8 घंटे में थर्टी एट ज़ा टू फोर्टी, एक मिनट में आधा डिग्री तो 10 मिनट में आधा गुणे दस यानी 5, टोटल हो गया two forty five degree. D. For the collection of 10 items sigma x बराबर 155, यानी जितने भी आइटम थे सबको जोड़ के आपको 155 मिलता है। अर्थमेटिक मीन इज, एवरेज बताइए। एवरेज होता है सम बटे में नंबर ऑफ आइटम्स। सबको जोड़ के जितना मिल रहा है उसको डिवाइड कर दीजिए जितने आइटम हैं, तो हर एक को कितना मिलेगा वही एवरेज माना जाएगा। एक सौ पचपन बटे दस, fifteen point five. D. If the GCD and LCM of numbers A and B are equal, LCM और एचसीएफ बराबर हैं, बिकॉज जीसीडी का मतलब एचसीएफ ही होता है, तो नंबर हमेशा बराबर होंगे। कोई भी नंबर ले लीजिए, 15 15, एलसीएम भी 15, एचसीएफ भी 15, अगर एक भी अलग हुआ तो एलसीएम एचसीएफ बराबर नहीं रह पाएंगे। The numbers must be equal, C बराबर होने चाहिए। अगर आपको विश्वास ना हो तो एक को भी डिफरेंट कर लीजिए और बताइए एलसीएम एचसीएफ अगर अलग हो जाए तो। The ratio of present ages of Prasad and Biju is this. Prasad की फाइव एक्स और बीजू की फोर एक्स हो गई। देन फाइव ईयर्स अगो दोनों की पाँच पाँच साल कम कर दीजिए और रेशियो ले लीजिए इनका। बताइए इनमें से कौन सा रेशियो नहीं हो सकता है। तो अगर आपसे जब भी पूछे कांट बी द रेशियो, तो आप ऑप्शन बाय ऑप्शन चलिए, रेशियो ले लीजिए। सॉल्व करने पर अगर एक्स पॉजिटिव आता है तो वो रेशियो डेफिनेटली हो सकता है, क्योंकि किसी की एज हमेशा प्लस में होती है, माइनस में नहीं। आपने ये नहीं सुना होगा कि कोई माइनस छब्बीस साल का है, हमेशा छब्बीस साल का होता है, और अगर कोई नवजात शिशु है तो वो जीरो साल का होता है। यही तो कंसेप्ट है। क्रॉस मल्टीप्लाई करिए, ten x minus ten is equal to twelve x minus fifteen.
बारह एक्स उधर आएगा तो ten x minus twelve x हो जाएगा माइनस टू एक्स और ये माइनस फिफ्टीन प्लस टेन, तो माइनस टू एक्स बराबर माइनस फाइव, एक्स की वैल्यू आ जाएगी टू पॉइंट फाइव। एक्स अगर पॉजिटिव है तब ये रेशियो बिल्कुल हो सकता है, ऑप्शन ए हमारा नहीं होगा। उसके बाद आ जाते हैं दूसरे ऑप्शन पे, five x minus five, four x minus five, four by three, fifteen x minus fifteen, cross multiply कर रहे हैं, twenty x minus sixteen x minus चार पंजे बीस, सॉरी पंद्रह एक्स माइनस सोलह x minus x minus twenty plus fifteen minus five x बराबर पाँच। ये भी हो सकता है बिकॉज इसमें भी एक्स की वैल्यू पॉजिटिव आई है। उसके बाद सी पे चलते हैं, five x minus five divide by four x minus five eight by seven, पैंतीस एक्स माइनस पैंतीस, बत्तीस एक्स माइनस चालीस, पैंतीस एक्स माइनस बत्तीस एक्स तीन एक्स माइनस चालीस प्लस पैंतीस माइनस पाँच, एक्स हो जाएगा माइनस पाँच बटे तीन, जो कि नहीं हो सकता है। एज कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकती है। यहाँ से हमारा करेक्ट हो जाएगा सी, ये आ, आपका रेशियो नहीं हो सकता है। 27 men can complete the work of digging a well in 20 days working 5 hours per day. The work start. तो टोटल काम कितना होगा जितना 27 लोग 20 दिन में 5 घंटे काम करते हुए करेंगे। ये रहा आपका total work. The work start, काम चालू हो गया। 4 दिन बाद क्या हुआ कि 12 आदमी काम छोड़कर चले गए। तो ये बताइए 4 दिन बाद ऐसा हुआ है तो 4 दिनों तक क्या हुआ है? 4 दिनों तक 27 लोगों ने 5 घंटे के हिसाब से काम किया है। तो ये पूरा काम है, इसमें से ये चला गया तो बचा कितना, दिस माइनस दिस, ये हो जाएगा twenty seven into five into sixteen, बीस में 4 गया 16। ये हमारा काम बचा हुआ है। इस काम को करेगा कौन वो देखिए भाई, 27 लोग थे, 12 चले गए तो रह कितने गए, 15। हमसे इन्होंने पूछा है कि ये 15 लोग जब आगे काम कंटिन्यू करेंगे और विद इन इट शेड्यूल करेंगे, मतलब कि जितना टाइम बचा है उतने में ही कर डालेंगे। तो 4 दिन बीत चुके हैं, 20 दिन में काम होना था तो इसका मतलब 16 दिन और रह गए हैं।
तो यहाँ पे 15 लोग काम करेंगे, 16 दिन इनके पास हैं और मान लीजिए टी प्लस फाइव टाइम इन्हें लगता है, क्योंकि 5 घंटे तो ये काम करेंगे ही करेंगे, उससे कितना ज़्यादा करेंगे वो देखना पड़ेगा। टी प्लस फाइव ये टोटल काम हुआ और टोटल काम है कितना जो बचा है twenty seven into five into sixteen. तो क्या क्या कैंसिल हो सकता है, सिक्सटीन फाइव थ्री ज़ा, तो थ्री टी प्लस फिफ्टीन बराबर सत्ताईस, तो थ्री टी सत्ताईस माइनस पंद्रह यानी बारह, टी बराबर चार। तो हमसे पूछा था बाकी लोगों को कितने घंटे दिन की ड्यूटी करनी पड़ेगी, तो वही तो हमने टी प्लस फाइव माना था, यानी चार प्लस पाँच नौ घंटे प्रतिदिन इनको काम करना पड़ेगा। C the greatest angle in a polygon is this, किसी पॉलीगन में सबसे बड़ा एंगल ये है, और अगर कुछ ना दिया हो तो इंटरनल एंगल ही मानेंगे। तो जब इंटरनल एंगल सबसे बड़ा हो जाता है तो जो बाहर की तरफ एंगल बनता है ना एक्सटर्नल, वो उतना ही छोटा हो जाता है। तो एक इंटरनल एंगल 110 है तो बाकी के कितने हो जाएंगे, 180 माइनस 110 यानी 70। यही हमारा सबसे छोटा एक्सटर्नल एंगल हो जाएगा, बिकॉज किसी भी पॉलीगन में इंटरनल प्लस एक्सटर्नल बराबर 180 होता है, तभी मैंने 180 में से इसको लेस किया। इन्होंने बोला था कि जो 110 था वो सबसे बड़ा इंटरनल एंगल था, तो ये बाय डिफ़ॉल्ट सबसे छोटा एक्सटर्नल एंगल हो चुका है। तो ये चीज़ है इसमें। अच्छा, एक्सटर्नल एंगल सब मिला के कितने होते हैं, 360, सब मिला के 360 होते हैं। उनमें से एक 70 है तो बाकी के 360 माइनस 70 यानी 290, तो ये है 290। एक 70 हमारे पास है, ये हो गया। बाकी 290 के क्या क्या पॉसिबल कॉम्बिनेशन हो सकते हैं ये आपको सोचना पड़ेगा। What is the maximum number of side. 290 जितने ज़्यादा पार्ट में बट जाएगा इस पॉलीगन की उतनी ज़्यादा साइड हो जाएगी। मैक्सिमम साइड पूछी है हमसे, इसका मतलब हमारी कोशिश ये होनी चाहिए कि इस 290 को जो है ज़्यादा से ज़्यादा पार्ट में बांट दिया जाए।
अगर हम 70 70 के चार हिस्से कर लें तो 280 हो जाएगा, बाकी के 10 इसमें एडजस्ट करने पड़ेंगे। 10 एडजस्ट करने का सबसे अच्छा तरीका है चार तीन दो एक, चार तीन सात दो नौ एक दस। ये 74, ये 73, ये 72, ये 71 और ये 70, ये सब मिला के हो जाएगा 360। तो कितनी साइड हो गई? पाँच एक्सटर्नल एंगल, तो पाँच साइड ए, ज़्यादा से ज़्यादा इतनी हो सकती हैं। The HCF of two numbers A and B is this and the LCM of same numbers are these. First into second बराबर LCM into HCF, यही थ्योरम होती है। A into B बराबर 256 इंटू 128। हमसे A into B ही पूछा है, इसको जितनी जल्दी आप मल्टीप्लाई कर सकें उतना बढ़िया। दो सौ छप्पन होता है टू की पावर आठ, एक सौ अट्ठाईस होता है सात, तो ये टू की पावर फिफ्टीन हुआ। हम इसे ऐसा भी लिख सकते थे कि टू की पावर टेन इंटू टू की पावर फाइव, दो की घात दस होता है एक हज़ार चौबीस और दो की घात पाँच होता है बत्तीस। तो एक हज़ार प्लस चौबीस आप इसे लिख दीजिए इंटू बत्तीस, ये बत्तीस हज़ार तो यहीं से हो गया, चौबीस इंटू बत्तीस होता है सात सौ अड़सठ, तो टोटल हुआ बत्तीस सात सौ अड़सठ D. Let n be a natural number, n एक नेचुरल नंबर है, यानी एक से लेकर इन्फिनिटी इसकी वैल्यू कुछ भी हो सकती है, कम से कम एक और ज़्यादा से ज़्यादा इन्फिनिटी से थोड़ा कम, यही हो सकता है, लेकिन एक से नीचे वैल्यू जो वैल्यू है वो ये नहीं ले सकता है। When n cube is divide by eight, यानी ये we get remainder a, तो n की वैल्यू रख के देखते हैं, वन का क्यूब बाई नाइन, एक बाई नौ, जब एक नौ से कट ही नहीं पाएगा तो रिमाइंडर का तो सवाल ही नहीं उठता। ऐसे ही टू क्यूब बाई नाइन, आठ बटे नौ, जब डिवीज़न ही पॉसिबल नहीं है तो किस बात का रिमाइंडर। एक और दो तो इग्नोर ही हो गया। तीन क्यूब बटे में नौ, सत्ताईस बटे में नौ, ये तीन आ गया, यही हमारा ए है। तो क्या ये परफेक्ट क्यूब है? नहीं, ना ही ये परफेक्ट स्क्वायर है। तो इसको डी को टिक करके आगे बढ़ जाना चाहिए था। लेकिन अगर हम चार क्यूब बटे में नौ, चौंसठ बटे में नौ, नौ सत्ते तिरसठ पूरा कट गया, एक बच गया, A is equal to one. अब ये क्या है? ये परफेक्ट क्यूब भी है, परफेक्ट स्क्वायर भी है। पाँच क्यूब बटे में नौ, एक सौ पच्चीस बटे में नौ, नाइन वन ज़ा नाइन, नौ तिया सत्ताईस, आठ, आठ जो है वो परफेक्ट क्यूब भी है, परफेक्ट स्क्वायर भी है, लेकिन छः क्यूब बटे में नौ अगर हम करें तो दो सौ सोलह बटे में नौ, एटीन, ये जीरो बच गया। अब जीरो तो कोई वैल्यू ही नहीं है उसकी, क्या उसको परफेक्ट स्क्वायर कहा जाए क्या क्यूब कहा जाए, तो फिर से कंडीशन खराब हो गई। Seven cube by nine, seven twenty nine by nine, इक्यासी हो गया। इक्यासी हमारा जो है क्वेश्चन है, लेकिन रिमाइंडर तो कुछ नहीं निकला ना, तो सेम कंडीशन। आठ क्यूब बटे में नौ, पाँच सौ बारह बटे में नौ, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, नाइन सिक्स ज़ा फिफ्टी फोर, एट। ये जो आठ है ये परफेक्ट क्यूब है, लेकिन परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। वैसे सेवन का क्यूब थ्री फोर्टी थ्री होता है, लेकिन चलिए इसको भी देख लेते हैं। जो हमने सेवन ट्वेंटी नाइन लिया वो तो खैर नाइन का क्यूब होता है, तो three forty three by nine, three ज़ा ट्वेंटी सेवन, नाइन एट ज़ा एक बचा जो कि परफेक्ट स्क्वायर परफेक्ट क्यूब सब है। अब इसमें टेन का क्यूब लेते हैं, हज़ार ले लेते हैं। नाइन इलेवन ज़ा नाइन्टी नाइन, नाइन वन ज़ा, ये वन ना तो परफेक्ट स्क्वायर है ना ही पर, मतलब दोनों है खैर। तो कभी हमारा परफेक्ट क्यूब आ रहा है केवल, कभी परफेक्ट स्क्वायर परफेक्ट क्यूब दोनों आ रहा है, कभी कुछ नहीं आ रहा है। तो ये n की वैल्यू पे ही डिपेंड कर रहा है कि क्या आएगा। अगर इसमें ऐसा ऑप्शन होता it depends on the value of n, तब हम यहाँ पे उसको टिक करते, लेकिन फिलहाल इसमें कोई करेक्ट कंक्लूजन तो निकाला नहीं जा सकता है कि जी हाँ यही होगा, तो ना ही इसे परफेक्ट क्यूब कहा जा सकता है ना perfect square. D, two circles that touch each other externally, दो सर्कल हैं इस तरीके से, दोनों बाहर से एक दूसरे को टच कर रहे हैं, सिर्फ टच। ये सेंटर सी वन, ये C two. The distance between their centre, यानी इन दोनों के सेंटर को जोड़ के सीधी लाइन बना दीजिए, वही डिस्टेंस है। ये रेडियस आर वन है, ये are to, तो सेंटर के बीच का डिस्टेंस हुआ R one plus R two जो कि अट्ठाईस है। इक्वेशन वन। टोटल एरिया इतना है, यानी pi R one square plus R two square, ये है चार सौ नब्बे पाई, पाई से पाई कट गया, R one square plus R two square four ninety. तो दो नंबर ऐसे आप सोचिए जिनको जोड़ दिया जाए तो अट्ठाईस आ जाए और जिनके स्क्वायर को जोड़ दिया जाए तो चार सौ नब्बे आ जाए।
हमसे इन्होंने पूछा difference of their radii. Difference का मतलब बड़ी रेडियस माइनस छोटी रेडियस। अगर मान लिया जाए आर वन बड़ा है तो R one minus R two हमें बताना है। ऑप्शन से चलते हैं। ऑप्शन ए के हिसाब से R one minus R two है सात, तो प्लस माइनस करेंगे इक्वेशन में तो टू आर वन बराबर अट्ठाईस सात पैंतीस, तो आर, आर वन जो हो जाएगा पैंतीस बटे दो साढ़े सत्रह। उसी तरीके से जो आर टू है वो हो जाएगा साढ़े ग्यारह, बिकॉज दोनों मिला के अट्ठाईस हैं। लेकिन इन दोनों के स्क्वायर हमें चार सौ नब्बे चाहिए। क्या ऐसा हो पाएगा? 17.5 का होल स्क्वायर प्लस 11.5 का होल स्क्वायर, 11 नहीं 10 होगा, साढ़े सत्रह और साढ़े दस अट्ठाईस। ये हो ही नहीं पाएगा, बिकॉज अगर पॉइंट फाइव होता है कभी तो होल स्क्वायर खुलने के बाद पॉइंट टू फाइव आता है, इधर भी वही आएगा, तो पॉइंट फाइव आखिर में बचेगा जो कि हमें चाहिए नहीं, सीधे सीधे 490 चाहिए। वैसे ही जो ऑप्शन दो है उसे भी ले लेंगे। R one plus R two तो खैर अट्ठाईस ही है, R one minus R two अगर ऑप्शन बी के हिसाब से चौदह हो जाए तो टू आर वन बराबर बयालीस, आर वन बराबर इक्कीस, आर टू बराबर सात, ये हो जाएगा। इक्कीस का स्क्वायर चार सौ इकतालीस और सात का उनचास, चार सौ नब्बे हो गया, कंडीशन सेटिस्फाई हो गई। ऑप्शन बी को टिक करेंगे और आगे बढ़ेंगे। The tap P and Q can fill a tank in 10 and 15 minutes respectively. P अगर टंकी को अकेले भरेगा तो 10 मिनट लेगा, Q लेगा 15 मिनट। तो टोटल टंकी कितनी बड़ी है, कितने लीटर की है, ये कैसे पता चलेगा? 10 और 15 के एलसीएम से, जो कि 30 होगा। जहाँ तक P की बात है तो 10 मिनट में 30 लीटर भर देगा तो एक मिनट में 3 लीटर। ऐसे ही Q 15 मिनट में 30 लीटर तो एक मिनट में 2 लीटर के हिसाब से टंकी भरेगा। If tap Q is opened 3 minutes after P opened, पहले आपने टैप नंबर P को खोल दिया 3 मिनट के लिए, तो एक मिनट में 3 लीटर, 3 मिनट में 9 लीटर, 9 लीटर टंकी खुद P ने भर दी, तो बाकी की 30 माइनस नौ इक्कीस लीटर ये दोनों मिलके भरेंगे, बिकॉज 3 मिनट बाद आपने दूसरे वाले को खोल दिया था। तो एक मिनट में 3 और 2 5 लीटर, तो 21 लीटर में कितने मिनट, इक्कीस बटे पाँच, फोर पॉइंट टू।
ज़ीरो पॉइंट टू होता है वन बाई फाइव, एक बटे पाँच मिनट यानी इतने सेकंड, बारह सेकंड। तो चार मिनट बारह सेकंड इन लोगों को लगेंगे अगर साथ में काम होगा, और तीन मिनट क्यू अपना समय ले ही चुका है इनफैक्ट पी। तो चार मिनट बारह सेकंड और तीन मिनट यानी सात मिनट बारह सेकंड लगेंगे टंकी को पूरी भर जाने में, जो कि आपसे पूछा है। Seven minutes twelve second A. The ratio of ages of Preeti and Jyoti seven years ago was this. तो सात साल पहले सेवन एक्स और सिक्स एक्स अगर एज थी प्रीति और ज्योति की सात साल पहले, तो अभी कितनी होगी? Seven x plus six, six x plus seven in fact, because सात साल पहले की बात थी। ये अभी की इन दोनों की एज है। Then six years from now, तो छः साल बाद, तो सेवन एक्स प्लस सात छः तेरह और ये सिक्स एक्स प्लस सात छः तेरह, ये रेशियो हो गया सेवन एक्स प्लस थर्टीन और सिक्स एक्स प्लस थर्टीन। ये रेशियो कितना नहीं हो सकता है, तो उसी टाइप का सवाल है जिसमें हमें केवल ये पकड़ना होता है कि कौन से ऑप्शन की हेल्प से एक्स की वैल्यू नेगेटिव हो जाएगी। ये फिफ्टीन बाई फोर्टीन, चौदह सत्ते अट्ठानवे एक्स प्लस चौदह तीन इंटू तेरह, एक सौ बयासी, ये फिफ्टीन सिक्स ज़ा नाइन्टी एक्स प्लस फिफ्टीन थर्टीन ज़ा वन नाइन्टी फाइव, ये एट एक्स एक सौ पंचानवे माइनस एक सौ बयासी यानी तेरह, एक्स की वैल्यू पॉजिटिव आई ना, ये रेशियो हो सकता है बिल्कुल। वहीं पर six x plus thirteen option B ले लें अगर हम, ग्यारह सत्ते सतहत्तर x plus one forty three, thirteen six ज़ा seventy eight x plus one sixty nine, seventy seven x minus seventy eight minus x, एक सौ उनहत्तर माइनस एक सौ तिरालीस यानी छब्बीस, एक्स बराबर आ गया माइनस छब्बीस जो कि पॉसिबल नहीं है, तो बस यही वो ऑप्शन है जिसकी हमें तलाश है, बी। इसको टिक करके आगे बढ़ जाएंगे बिकॉज इससे हमें एक्स की नेगेटिव वैल्यू मिली जो कि पॉसिबल नहीं है। फिफ्टीन वीमेन और nine man can complete a work in twenty four days, तो चाहे पंद्रह औरतें करें तो भी चौबीस दिन, चाहे नौ आदमी करें तो भी चौबीस दिन, तो टोटल वर्क दोनों ही केस में बराबर होगा बिकॉज काम कंप्लीट हो जाएगा। चौबीस से चौबीस कटा, थ्री फाइव ज़ा थ्री थ्री ज़ा, five W is equal to three M, एम बाई डब्ल्यू का रेशियो ले लीजिए because total work decide करने में ये रेशियो बहुत इंपॉर्टेंट होगा। फाइव बाई थ्री, एम के सामने पाँच है, इसका मतलब एक आदमी एक दिन में पाँच यूनिट काम करता है। ऐसे ही डब्ल्यू के सामने तीन है, इसका मतलब एक औरत एक दिन में तीन यूनिट काम करती है। तो टोटल वर्क कितना हो जाएगा? या तो इस इक्वेशन में एम की जगह पाँच, डब्ल्यू की जगह पे तीन रख दीजिए, या फिर सेम काम यहाँ पे कर लीजिए। मैं यहाँ पे करता हूँ फिफ्टीन डब्ल्यू की जगह पे तीन इंटू में चौबीस, ये टोटल काम है। अब इसे करना किसको है? फिफ्टीन विमेन और फिफ्टीन मेन को। विमेन की जगह पे हो जाए, किसी की जगह पे कुछ भी रखिए बिकॉज दोनों ही पंद्रह पंद्रह है। फिफ्टीन फाइव ज़ा फिफ्टीन थ्री ज़ा। ऊपर सॉल्व मत करिए, पंद्रह पंजे पिछहत्तर, पंद्रह तिहाई पैंतालीस, एक सौ बीस, फिफ्टीन एट ज़ा एट थ्री ज़ा। ये ऊपर हो गया तीन त्रिक नौ, नाइन डेज, ऑप्शन डी। उसके बाद नेक्स्ट है एक सौ पैंतीस number. Rita, Meena and Sita can complete a work in six, nine and twelve days respectively. तो टोटल वर्क कितना ले लें? छः, नौ, बारह का एलसीएम, जो कि वैसे तो सोचने से पता ही चल जाएगा, लेकिन आप यहाँ पे ऐसे भी कर सकते हैं। छः होता है टू थ्री ज़ा, नाइन होता है थ्री का स्क्वायर, मतलब प्राइम फैक्टराइजेशन की पावर। बारह होता है चार तिहाई, टू स्क्वायर इंटू थ्री, दो की हाईएस्ट पावर दो, तीन की भी दो, नाइन एट ज़ा सेवेंटी टू, तो बहत्तर यूनिट का टोटल काम हम ले लेंगे। जहाँ तक रीता की बात है तो छः दिन में बहत्तर यूनिट, तो एक दिन में बहत्तर बटे छः बारह यूनिट। वैसे ही जो मीना है वो लेती है नौ दिन, तो सेवेंटी टू बाई नाइन यानी कि एट यूनिट प्रतिदिन के हिसाब से इनकी स्पीड होगी। सीता को लग जाते हैं बारह दिन, तो बहत्तर बटे बारह यानी छः यूनिट, ये हो जाएगी इनकी एफिशिएंसी। तीनों एफिशिएंसी जोड़ दें तो इसी रेशियो में जो भी रुपए बंटने होते हैं बंट जाते हैं। इनका प्रोजेक्ट था छब्बीस हज़ार हज़ार का, तो रीता का शेयर उस प्रोजेक्ट में कितने हज़ार का ये बताइए। तो बारह आठ बीस छः छब्बीस, तो छब्बीस रुपए का अगर प्रोजेक्ट है तो रीता को बारह, मीना को आठ और सीता को छः रुपए मिलेंगे। लेकिन प्रोजेक्ट छब्बीस ना होके छब्बीस हज़ार का है, इसका मतलब एक यूनिट की वैल्यू हज़ार, जो भी आपसे पूछे उसका हज़ार गुना लेना पड़ेगा। शेयर ऑफ रीता, रीता यानी इधर सबसे ऊपर, बारह का हज़ार गुना हो जाएगा बारह हज़ार सी।
A racing car covered a distance of 600 kilometre at a constant speed. Speed x थी अगर पहले, तो यहाँ पे टाइम क्या होता है, distance by speed, 600 by x, ये टाइम होगा। If the speed was 50 kilometre per hour more, 50 से बढ़ गई, तो 600 बाई एक्स प्लस 50 नया टाइम ये हो गया। It would have taken 2 hours less. Obvious सी बात है कि अगर स्पीड बढ़ जाएगी तो टाइम कम हो जाएगा, तो टाइम कितना कम हो गया, 2 घंटे, यानी टाइम का डिफरेंस 2 घंटे, बड़ा टाइम माइनस छोटा टाइम। तो 600 को अगर x से डिवाइड करेंगे तो बड़ी वैल्यू मिलेगी, या फिर x प्लस फिफ्टी से, ऑब्वियस सी बात है कम वाली वैल्यू से डिवाइड करेंगे तो आंसर बड़ा आता है। 600 by x minus six hundred by x plus fifty, ये है 2। x की वैल्यू ऐसे रखिए जिससे आर एच एस सेटिस्फाई हो जाए, यही तरीका अपनाइएगा, क्वाड्रेटिक बना के सॉल्व करने मत जाइएगा। अगर ये 75 होता तो 600 बाई 75 ये हो जाता 8, और ये 75 प्लस 50 125 होता ये, तो 25 इसको 5 बार में काटता, 25 दूनी 50, ये 100, ये पक्का पॉइंट में आना था, और जबकि आर एच एस में इंटीजर दिया है 2, ये ऑप्शन हमारा नहीं होगा। अब की बार इसी इक्वेशन में आप ऑप्शन बी को रख देंगे, लेकिन फिर से वही समस्या, अगर यहाँ पे 125 हो जाएगा तो बस इंटीजर में वैल्यू नहीं आ पाएगी। सी रखते हैं 100, ये 6 होगा और ये 100 प्लस पचास डेढ़ सौ, छः सौ बटे डेढ़ सौ यानी चार, छः माइनस चार दो, और वही आर एच एस में दिया है, ऑप्शन सी सेटिस्फाई हो चुका है, आपका राइट आंसर हो चुका है सी। जितने भी चैप्टर से सवाल आ रहे हैं, लिंक में डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगी जिसमें पापा वीडियो का लिंक होगा मैथ्स सब्जेक्ट के ऊपर, मैथ्स और reasoning हालांकि दोनों उसमें कवर है। उसको जिन्होंने भी पूरा देखा है सभी लोग जानते होंगे कितना लाभकारी वो वीडियो है। यूपी के एग्जाम के लिए मोर देन सफिशिएंट है और आगे जो भी अपडेट होगा उसमें कर दिया जाएगा। तो वहाँ पे जाके देखिए, जितने भी हमारे फ्री के सब्सक्राइबर हैं आपको ज़रूर उसमें लाभ मिलेगा। तो खैर आगे बढ़ते हैं 137 पे। इन ट्राइंगल ए बी सी, एक ट्राइंगल है ए बी सी, P and Q are the points of A B and A C. ये ए बी है, इस पे पॉइंट पी ले लिया, ये ए सी है, इस पे पॉइंट हमने क्यू ले लिया, सच that P Q, ये जो लाइन बनी पी क्यू, ये बी सी, ये नीचे वाली बी सी के पैरेलल हो जाएगी। यानी इसको चाहे जितना आगे बढ़ा दीजिए, इसको चाहे जितना आगे बढ़ा दीजिए, दोनों लाइन कभी भी एक दूसरे को काटेंगी नहीं। तो ऐसे में जो ट्राइंगल है दो, एक ऊपर छोटा वाला और एक ये पूरा बड़ा वाला, दोनों आपस में सिमिलर हो जाएँगे और सिमिलर ट्राइंगल में करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो बराबर, यानी A P by A B ये बराबर हो जाएगा A Q by A C के, A Q by A C. A P X दिया है, ए बी ये हमें एक्स प्लस थर्टीन दिया है बराबर ए क्यू ये हमें दिया है एक्स माइनस टू और ए सी हमें दिया है एक्स प्लस नौ। सॉल्व करके एक्स निकाल दीजिए, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो x square plus nine x ये बराबर होगा x minus two into x plus thirteen, जो कि हो जाएगा एक्स स्क्वायर, थोड़ा साफ साफ इसको लिख देते हैं, x square plus nine x is equal to x plus thirteen x minus two, x square minus two x plus thirteen x minus twenty six. तेरह में से ग्यारह गया, दो गया तो ग्यारह, x square plus eleven x minus twenty six, ये x square plus nine x, x square से एक्स स्क्वायर कट गया, ग्यारह में से नौ गया दो एक्स बराबर छब्बीस, तो एक्स बराबर हुआ तेरह। D. P Q R and S are concyclic. Concyclic का मतलब एक सर्कल की परिधि पर चारों पॉइंट जुड़े होंगे। ये पी, ये क्यू यहाँ पे ले लिया, इन दोनों को मिलाना पड़ेगा फिर, ये आर हो गया और ये बाहर कहीं एस हो गया, तो एक यहाँ पे साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल बन चुका है। पी क्यू नाइन है, this is nine, Q R eight है, ये आठ हुआ, आर एस है छः, तो ये पी एस कितना होगा ये बता दीजिए। और दूसरी बात यहाँ पे दी है P R bisect Q S, ये जो पी आर है और ये जो क्यू एस है, ये पी आर क्यू एक्स को बाइसेक्ट करेगा, यानी जितना डिस्टेंस ये उतना डिस्टेंस ये।
और ऐसी सिचुएशन में ट्राइंगल को लेबल कर देते हैं, ये पहला मतलब ये वाला, ये दूसरा, ये तीसरा और ये चौथा। पहला और तीसरा ट्राइंगल आपस में कॉन्ग्रुएंट होगा, इसे प्रूव किया जा सकता है, लेकिन उसमें टाइम ज़्यादा लगेगा, सीधे थ्योरम को इस्तेमाल करेंगे। पहला और तीसरा आपस में क्या है, सिमिलर है, और सिमिलर में जैसा कि हमने पहले यूज़ किया था प्रीवियस क्वेश्चन में रेशियो को बराबर करने के लिए, तो वही काम यहाँ पे भी करेंगे। इसका पी क्यू और इसका आर एस, इसका रेशियो ले लेते हैं नाइन बाई सिक्स। ये ये इसका रेशियो ले लिया, तो इस ट्राइंगल में ये उठा लेते हैं, ये सपोज पॉइंट ओ है, ये ओ पी, और यहाँ पे करस्पॉन्डिंग साइड कौन सी हो जाएगी, ये वाली, ये, because जो बराबर होती है उसी पे बात करते हैं, लेकिन ये और ये चूंकि बराबर है इस वजह से हम ये ले लेंगे। तो ओ एस की जगह पे ओ क्यू ले लिया, O P by O Q nine by six यानी थ्री बाई टू, थ्री थ्री ज़ा थ्री टू ज़ा। इस रिजल्ट को ध्यान रखेंगे। ये रिजल्ट तब का है जब पहला और तीसरा हमने सिमिलर बनाया। उसी तरीके से जब हम दूसरा और चौथा ट्राइंगल सिमिलर लेंगे तो ये दोनों साइड कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगी, ये वाली क्यू आर और पी एस, तो Q R by P S यानी एट बाई के, इसी की लेंथ चाहिए तो इसको मान लिया के, ये ये बराबर हो जाएगा यहाँ से ओ पी और यहाँ से हम ले लेंगे O Q, O P by O Q, लेकिन O P by O Q तो तीन बटे दो है यहाँ से, तो तीन बटे दो यहाँ रख देंगे। लेकिन O P by O Q ठीक तो लिया है, लेकिन जब हम यहाँ पे आठ ले रहे हैं तो ओ क्यू इधर है ना, तो ओ क्यू ऊपर ओ पी इधर होगा, तो तीन बटे दो ना होके दो बटे तीन हो जाएगा। टू फोर ज़ा फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ये वाली साइड हो चुकी है बारह डी। इस इक्वेशन को सॉल्व करिए, क्रॉस मल्टीप्लाई कराइए, वन माइनस कॉस अल्फा का whole square plus sine square alpha, नीचे आ जाएगा sine alpha into one minus cos alpha, one plus cos square alpha minus two cos alpha plus sine square alpha, और ये sine alpha one minus cos alpha.
Sine square alpha plus cos square alpha one और ये वन प्लस वन टू, तो two common one minus cos alpha और नीचे तो खैर एज इट इज़ रहेगा sine alpha into one minus cos alpha. One minus cos alpha ऊपर नीचे कैंसिल, दो बटे साइन अल्फा, ये साइन जब ऊपर जाएगा तो इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा two cosec alpha. B Pintu sold an article at a loss of ten percent, दस परसेंट के लॉस में बेच दिया, यानी माइनस टेन, ये ज़ीरो मतलब अगर कॉस्ट प्राइस पे बेचा होता। Had he sold it at rupees one eighty more he would have made a profit of two percent. ये प्लस टू हो जाता मतलब जीरो के इस तरफ। इन दोनों के बीच में डिफरेंस कितना है, दस का इधर दो का इधर, टोटल बारह परसेंट का डिफरेंस हो गया, जो कि एक सौ अस्सी की वजह से आया है। जो बारह परसेंट है वही एक सौ अस्सी है। What is the cost price, जो कि शुरू में हमेशा सौ परसेंट होता है, तो ये बता लेंगे one eighty into hundred by twelve, fifteen ज़ा फिफ्टीन हंड्रेड सी। एक सौ इकतालीस नंबर है, with the money Kanak has, Kanak के पास जितने भी रुपए होते हैं, she can purchase either thirty pen और फिफ्टी पेंसिल। उन रुपयों से अगर वो पूरे खर्च हो जाएं तो या तो तीस पेन खरीदे जा सकते हैं या फिर पचास पेंसिल। तो यहाँ पे हम लोग मान लेते हैं कि तीस और पचास का एलसीएम यानी डेढ़ सौ, इतने रुपए कनक के पास हैं। डेढ़ सौ रुपये के तीस पेन आते हैं तो एक पेन आएगा डेढ़ सौ बटे तीस यानी पाँच रुपए में, और उसी तरीके से डेढ़ सौ बटे पचास यानी तीन रुपए में एक पेंसिल आ जाएगी। She spends only eighty percent of her money, डेढ़ सौ का अस्सी परसेंट खर्च कर दिया, दस परसेंट मतलब पंद्रह, अस्सी मतलब आठ गुना, फिफ्टीन एट ज़ा वन ट्वेंटी रुपीज़ खर्च हो गए, तीस रुपये बचे हुए हैं, एक सौ पचास माइनस एक सौ बीस। विद the remaining money, इन तीस रुपयों से ज़्यादा से ज़्यादा कितनी पेंसिल खरीदी जा सकती हैं। और एक कंडीशन और थी कि उसने सिर्फ दस पेन खरीदे, तो एक सौ बीस रुपये खर्च हुए, दस पेन में पाँच दहम पचास रुपये खर्च हुए। इसका मतलब ये हुआ कि बाकी के सत्तर रुपये इसने पेंसिल के ऊपर खर्च किए। ये जो बची हुई धनराशि है ये तीस रुपये की बात नहीं कर रहे हैं, इसको अलग हटा देना है। ये जो अस्सी परसेंट खर्च किया उसमें से केवल दस पेन खरीदे, तो ये जो एट्टी परसेंट है एक सौ बीस, इसमें से जो सत्तर रुपये बचे हैं ना, इसमें कितनी पेंसिल आ सकती हैं ये बताना है।
बिकॉज ये जो 120 खर्च हुए हैं ये पूरे पूरे तो खर्च हो नहीं गए हैं, ऐसा तो है नहीं कि एक भी पेंसिल इसमें नहीं आ सकती, सत्तर रुपये में कितनी भी आ सकती है रेट के हिसाब से। तो एक तीन रुपये की तेईस खरीद लेंगे उनहत्तर रुपये की, एक रुपये बच गया उसका कोई मतलब नहीं है, बिकॉज ना तो उसमें एक पेन आएगा ना ही एक पेंसिल। तो हमने देखा कि तेईस पेंसिल मैक्सिमम खरीदी जा सकती हैं सत्तर रुपये में, उसमें से भी एक बच जाएगा। D twenty three rupees three thousand is lent in two parts, first is X second is Y. उसमें से भी एक्स बड़ा पार्ट है, यानी तीन हजार में दो कॉम्बिनेशन बनाए, एक्स बड़ा पार्ट वाई छोटा पार्ट, तो ये एक्स ये वाई। एक्स को बीस परसेंट पे दिया, ऑब्वियस सी बात है ज़्यादा परसेंट पे देंगे तो बड़ा पार्ट देना चाहेंगे, ट्वेंटी परसेंट वाई है टेन परसेंट। तो एलिगेशन की फीलिंग आनी शुरू हो गई है कि बीस परसेंट वाले में दस परसेंट वाले को मिलाया, तो इससे हुआ क्या वो देख लेते हैं। Total interest in a year is rupees five hundred, एक साल के पाँच सौ रुपये ब्याज मिल गए, ये फ़ायदा हुआ है। तो पाँच सौ रुपये ब्याज है तो ये देखना पड़ेगा कि वो परसेंटेज वाइज कितना है, क्योंकि दो परसेंटेज मिला के जो तीसरी चीज़ चाहिए वो भी परसेंटेज में ही चाहिए। हंड्रेड परसेंट यानी प्रिंसिपल बराबर है तीन हज़ार के, तो ये पाँच सौ कितना परसेंट होगा ये बताइए। Hundred into five hundred by three thousand, six ज़ा पचास बटे तीन, पचास बटे तीन परसेंट बना। तीनों तरफ तीन से गुणा कर लीजिए ताकि ये तीन ये तीन कट जाए, ये सिक्सटी ये थर्टी ये फिफ्टी, तो साठ परसेंट वाले में तीस परसेंट वाले को मिलाया तो पचास परसेंट वाला बन गया। एलिगेशन का परफेक्ट एग्जाम्पल है। साठ पचास के बीच में दस का अंतर इधर आएगा, पचास तीस के बीच में बीस का अंतर इधर आएगा। टेन टू ज़ा टेन वन ज़ा, दो और एक तीन, टोटल प्रिंसिपल है। टोटल प्रिंसिपल तीन ना हो के तीन हज़ार है, यानी एक यूनिट की वैल्यू है हज़ार, जो भी चाहिए उसका हज़ार गुना करेंगे। Y is equal to Y के करस्पॉन्डिंग क्या है, ये वन है ना, वन का हज़ार गुना हज़ार A. An aluminium cable with a diameter of six centimetre and length thirty two. जो भी केबल का तार होता है उसे बाय डिफॉल्ट सिलेंडर माना जाता है, उसकी रेडियस छः है तो डायमीटर सॉरी डायमीटर छः है तो रेडियस तीन होगी। लेंथ यानी कि हाइट ये हो जाएगा बत्तीस centimetre. Is melted to form a sphere, cylinder से स्फीयर बना दिया। तो जब भी ऐसा किया जाता है कि एक थ्री डी फिगर को पिघला के दूसरा थ्री डी फिगर बना लिया जाए तो यहाँ पे ओवरऑल वॉल्यूम कंजर्व होती है, जितनी पहले फिगर की उतनी दूसरे फिगर की। पहले फिगर की पाई आर स्क्वायर एच, दूसरे फिगर की हो जाएगी, स्फीयर है तो four by three pi r cube, pi से पाई कट गया, इसकी रेडियस थ्री है, हाइट है थर्टी टू, चार बटे तीन रेडियस का क्यूब, because sphere की रेडियस हमें चाहिए। एट ज़ा ये हो जाएगा तीन का क्यूब और ये आठ को आप लिख सकते हो दो का क्यूब और ये आर का क्यूब। क्यूब रूट लीजिए दोनों तरफ तो ये हो जाएगा three into two six centimetre B. In a perfect square if the unit digit is four, एक ऐसा परफेक्ट स्क्वायर है जिसका यूनिट डिजिट चार है तो परफेक्ट स्क्वायर नंबर ये लीजिए चार, ऐसे ही ये लीजिए one forty four, sixty four और भी कई सारे हो सकते हैं, तीन सौ चौबीस, अठारह का स्क्वायर होता है तीन सौ चौबीस। तो इन सब के स्क्वायर रूट हमें क्या देंगे, दो, बारह, आठ, एटीन, यही सब तो देंगे। Then the unit digits in its square root, तो कभी दो मिल रहा है कभी आठ मिल रहा है, तो टू और एट यही दोनों पॉसिबिलिटी हैं। C for the numbers a minus b and a plus b as twin primes. Twin prime का कंसेप्ट ये कहता है कि आपके पास दो प्राइम नंबर होने चाहिए, वो भी दो दो के गैप में, जैसे तीन के बाद पाँच, पाँच के बाद सात, ग्यारह के बाद तेरह, सत्रह के बाद उन्नीस, दो दो का गैप है सभी में। तो a minus B अगर तीन है, a plus B अगर पाँच है, तो a minus b is equal to three, a plus b is equal to five. तो टू ए बराबर एट, तो ए बराबर फोर और बी बराबर वन। तो यहाँ पे ए चार है, बी वन है। इधर देख लेते हैं पाँच और सात में, ए माइनस बी फाइव है, ए प्लस बी सेवन है, तो टू ए बराबर ट्वेल्व, तो ए बराबर सिक्स, बी बराबर वन। ये वाला कॉम्बिनेशन हमें देगा सिक्स और वन, पिछली बार हमें मिला था चार और वन, तो मतलब एक अनिवार्य रूप से मिला ही था। अब सत्रह और उन्नीस तक पहुंच जाते हैं, तो a plus b nineteen, a minus b है सेवनटीन, तो टू ए बराबर थर्टी सिक्स, ए बराबर एटीन, बी बराबर वन, because दोनों मिला के उन्नीस। तो फिर से एटीन कॉमा वन, तो मतलब वन हमारा पीछा नहीं छोड़ रहा। ऐसे पेयर में जिसमें वन हमें अनिवार्य रूप से मिले उसे कहा जाता है coprime. A find the value of this expression. ये वन बाई टू है और ये है टू बाई थाउजेंड।
वन बाई थाउजेंड यानी zero point double zero one A. उसके बाद एक सौ सैंतालीस नंबर में x square plus y square, x square plus y square होता है एक्स प्लस वाई का whole square minus two x y, x plus y इन दोनों का sum, root two plus one का होल स्क्वायर क्रॉस मल्टीप्लाई करा रहे हैं बिकॉज जोड़ रहे हैं, रूट टू माइनस वन का square root two plus one root two minus one, A plus B का whole square plus A minus B का होल स्क्वायर आपको क्या देता है, twice A square plus B square. याद रखिएगा हमेशा, ये ट्वाइस रूट टू का स्क्वायर टू वन का वन और ये रूट टू का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर यानी वन, नीचे कुछ लिखने की ज़रूरत नहीं है। तीन दूनी छः, छः हुआ, इस छः को हम याद रखेंगे। एक्स प्लस वाई हमारा छः है, एक्स इंटू वाई यानी सिंपल मल्टीप्लिकेशन, इससे इससे सब कट गया, वन हो गया, तो एक्स वाई हमारा वन है। एक्स प्लस वाई छः है तो छः का square minus two into one, छत्तीस माइनस दो चौंतीस, डी। इतना ही आसान था इसको सॉल्व करने का तरीका। उसके बाद 148 में सिंपल कैलकुलेशन है, ten percent of x, x by ten, twenty five percent of y, y by four, four x is equal to ten y, x by y आ जाएगा ten by four, five by two, B. Four man and six women can complete a task in eight days. तो चार आदमी छः औरतें, ऐसे ऐसे आठ दिन लग जाएंगे तो काम कंप्लीट हो जाएगा। यही काम तब कंप्लीट हो जाएगा जब तीन आदमी और सात औरतें हो जाएं दस दिन के लिए। टू फोर ज़ा, टू फाइव ज़ा, sixteen men plus twenty four women, fifteen men plus thirty five women. Men is equal to eleven women, M by W का रेशियो आ चुका है इलेवन बाई वन। एक आदमी एक दिन में ग्यारह यूनिट और एक औरत एक दिन में एक यूनिट काम कर पाएंगी। तो टोटल वर्क एम ग्यारह डब्ल्यू वन यहाँ या फिर यहाँ रख दीजिए।
तो four eleven plus six one कितने दिन के लिए? आठ दिन के लिए। ये टोटल वर्क हो गया। चवालीस छः पचास इंटू आठ, ये टोटल काम है अपने पास। करने कौन जा रहा है? Ten women. Ten into one, five eight ज़ा फोर्टी डेज, चालीस दिन लग जाएंगे। D. If the radius of sphere A is half of the another sphere B, दो गोले हैं ए और बी, गोले ए की जितनी भी रेडियस है वो आधी है बी के कंपैरिजन में, तो बी की अगर दो यूनिट की रेडियस है तो ए की हो जाएगी जस्ट आधी यानी एक unit. The ratio of their volume V A versus B, B का रेशियो चाहिए four by three pi R A का cube, four by three pi R B का cube, one cube divide by two cube one by eight B.